दोस्तों, आप में से काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि Hostinger का आखिर इन तीनों में से कौन सा प्लान हम परचेज करें जो हमारी वेबसाइट्स पे वन मिलियन से ऊपर का ट्रैफिक ईजिली हैंडल कर ले। तो आज की इस वीडियो में इसका सोल्यूशन मैं विद प्रूफ के साथ आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को बड़े ध्यान से देखना और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना भूलना मत और साथ में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस कर लेना। तो यहाँ पर जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो Hostinger का जो वेबसाइट है गाइस मैंने ओपन करके रखा है। इसका जो लिंक है गाइस डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे इस पेज पे आप पहुंच जाओगे। बाय चांस देखो जैसे आप क्लिक करते हो ना, अगर आपको होम पेज कुछ इस तरह से नजर आता है तो सिंपली आपको क्या करना है, ये जो होस्टिंग का ये जो आपको मेन्यू दिखाई दे रहा है ना, इस पर आप क्लिक करो और वेब होस्टिंग पे आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने जो पॉपुलर प्लान है वो आपके सामने निकल के आ जाएगा, सारा का सारा प्लान जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस देखो Hostinger के टोटल फोर प्लान्स आपके सामने निकल के आ जाएगा, सिंगल, प्रीमियम, बिजनेस और क्लाउड स्टार्टअप। तो लोग काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर इन चारों में से कौन सा प्लान हम परचेज करें कि ताकि कल को अगर हमारी वेबसाइट्स पे वन मिलियन से ऊपर का ट्रैफिक आए तो उसे वो ईजिली हैंडल कर ले। क्योंकि क्या होता है ना कि अगर आपने बेसिक प्लान परचेज कर लिया और आपके वेबसाइट्स पे काफ़ी ज़्यादा मंथली का ट्रैफिक है तो आपका जो वेबसाइट है गाइस वो क्रैश हो जाएगा और जो भी यूजर्स आ रहे हैं और जो भी यूजर्स आपकी वेबसाइट्स पे आ रहे हैं भाई वो रिवर्स बैक कर जाएंगे और आपकी वेबसाइट्स का ट्रैफिक पूरी तरह से डाउन हो जाएगा, यहाँ तक कि जीरो भी हो सकता है। तो इस केस में अच्छा होस्टिंग, अच्छा प्लान परचेज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन चारों में से कौन सा लेना चाहिए, चलिए मैं अभी आपको विथ प्रूफ के साथ बताता हूँ। देखो यहाँ पे जो ये सिंगल प्लान है ना भाई, ये जस्ट आपको मिलेगा सिक्सटी नाइन रुपीज़ पर मंथ के हिसाब से, जो कि इन तीनों में से काफ़ी ज़्यादा सस्ता है। लेकिन इस प्लान को लेने का कोई मतलब ही नहीं बनता। देखो अगर आप इस प्लान को लोगे तो यहाँ पे जस्ट आप वन वेबसाइट्स को होस्ट कर पाओगे और स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस मिलेगा और पचास जीबी का आपको एस एस डी स्टोरेज मिलेगा, वीकली बैकअप का सपोर्ट, और यहाँ पे डोमेन एस एस एल वगैरह कुछ भी ऐसा फ्री वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि एस एस एल का जो फ्री सेटअप है गाइस वो इसमें भी Hostinger ने प्रोवाइड कर दिया, जो कि अच्छी बात है। लेकिन बिलीव मी यार, इस प्लान को परचेज करने का कोई फायदा नहीं है, कोई मतलब नहीं है। अगर आप बिगनर हो, सीखना चाहते हो, देखना चाहते हो कि इसका बैकएंड डैशबोर्ड वगैरह कैसा दिखता है, तो उस केस में आप ये ले सकते हो। लेकिन भाई अगर आप अपने ब्लॉग पे काम करना चाहते हो, उससे रेवेन्यू जनरेट करना चाहते हो, तो बिल्कुल भी भाई ये जो सिंगल प्लान है इसके साथ मत जाना, ठीक है। तो स्टार्ट करना है यार आपको प्रीमियम प्लान से। देखो अब ये जो तीन प्लान है ना, ये यूजफुल प्लान है। तो ये किन किन यूजर्स के लिए यूजफुल है, कितने कितने ट्रैफिक को ये हैंडल कर सकता है, चलिए वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखो ये जो प्रीमियम प्लान है ना, ये आपको मंथली का पड़ेगा वन फोर्टी नाइन रुपीस। और यहाँ पे देखो इन तीनों प्लान में दो मंथ का जो फ्री एक्सेस चल रहा है, मतलब कि आपने प्लान बाय किया ना, दो महीने फ्री आप यूज करोगे, उसके बाद से आपका जो प्लान है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है।
तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑफर यहाँ पे होस्टिंगर प्रोवाइड कर रहा है। तो जिन लोगों ने भाई अभी तक होस्टिंग बाय नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में फटाफट जाकर के बाय कर लो यार। और कौन सा प्लान आपको लेना चाहिए अपने ट्रैफिक के हिसाब से वो तो अभी मैं आपको बता ही दूंगा। तो यहाँ पे देखो ये जो प्रीमियम प्लान है ना, इसमें आपको 100 वेबसाइट्स को होस्ट करने का सपोर्ट मिल जाएगा, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस इसमें मिलेगा, 100 जीबी का एसएसडी का स्टोरेज आपको मिलेगा, वीकली बैकअप मिल जाएगा, फ्री ईमेल और अनलिमिटेड फ्री एसएसएल, प्लस यहाँ पे फ्री डोमेन का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। और अगर आप ऐसे डोमेन बाय करने जाओगे भाई गोडैडी या फिर होस्टिंगर से ही बाय करते हो ना, तो आपको भाई मतलब कि काफ़ी अच्छा खासा हज़ार के आसपास आपका बैठ जाएगा पैसा, ठीक है, जो कि यहाँ पे आपको इस प्लान में फ्री मिल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। और यहाँ से आप dot com, dot in, dot net, dot org और भी जितने एक्सटेंशन है उन सभी के डोमेन्स आप बिल्कुल फ्री में क्लेम कर सकते हो, ठीक है। बस आपको डोमेन सेलेक्ट करना है और फिर आपका जो डोमेन है गाइस वो क्लेम हो जाएगा इस प्लान के साथ बिल्कुल फ्री में। तो ये जो प्लान है ना, ये देखो अगर आपकी जो ट्रैफिक है गाइस वो वन मिलियन से बिलो है, उस केस में भाई आप आंख बंद करके इस प्लान के साथ जा सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाला, क्योंकि यहाँ पे जो जिस हिसाब से ये फीचर्स प्रोवाइड कर रहा है भाई वो सफिशिएंट है। अगर आपका जो ट्रैफिक है गाइस वो वन मिलियन से बिलो है तो उस केस में आप ये जो प्रीमियम प्लान है इसके साथ आप बेझिझक जा सकते हो। और जब तक आपका ट्रैफिक भाई वन मिलियन से बिलो होता है, लाखों में है, पाँच मतलब कि लाखों में है, तो उस केस में आप इसी प्लान को यूज़ करो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए, ठीक है। लेकिन बाय चांस देखो अगर आपका जो ट्रैफिक है गाइस वन मिलियन से ज़्यादा हो जाता है, जो काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था, तो उस केस में यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा भाई बिजनेस प्लान। देखो मैं खुद यार अपनी हर एक वेबसाइट पे भाई बिजनेस जो प्लान है गाइस इसी को यूज करता हूं, और होस्टिंगर ने भी इसे खुद मोस्ट पॉपुलर प्लान बता रखा है, क्योंकि ये जो प्लान है ना भाई आपका एक मिलियन से पांच मिलियन के आसपास का ट्रैफिक बड़े आराम से हैंडल कर लेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा आपकी वेबसाइट्स पे, चाहे उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा भी ट्रैफिक आ जाए ना, मान लो जैसे छः सात मिलियन भी ट्रैफिक अगर आपकी वेबसाइट्स पे मंथली का आ रहा है ना, तो उसे भी भाई ये इजिली हैंडल कर लेगा, ठीक है। लेकिन भाई देखो अगर आठ नौ दस लाख ऐसे आ रहे हैं, दस मिलियन के आसपास आ रहा है, तो उस केस में भाई आपको देखो क्लाउड स्टार्टअप के साथ जाना पड़ेगा। लेकिन जिन लोगों का क्वेश्चन था कि वन मिलियन से जैसे ऊपर का ट्रैफिक आता है, तो उनके लिए भाई सबसे बेहतर प्लान है ये जो बिजनेस प्लान, ठीक है। तो इसी को आपने भाई आंख बंद करके ले लेना। देखो इसमें आपको क्या क्या मिलता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो टू सिक्सटी नाइन रुपीज का पर मंथ के हिसाब से इसका ये जो प्लान है वो पड़ेगा। दो मंथ का फ्री एक्सेस इसमें भी आपको मिलेगा। यहाँ भी आप हंड्रेड वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हो। और यहाँ पे देखो भाई जो परफॉर्मेंस है वो इंक्रीज्ड हो चुका है फाइव एक्स, ठीक है। और दो सौ जी बी का आपको एन वी एम ई का स्टोरेज मिलेगा, प्लस डेली बैकअप का आपको सपोर्ट मिलेगा। और देखो ये जो डेली बैकअप का फीचर है ना भाई, ये अगर आप अदर होस्टिंग प्लेटफॉर्म के साथ जाओगे तो वहाँ पे आपको भाई पे करना पड़ेगा, इसके लिए भी एक्स्ट्रा मतलब हज़ार से ऊपर, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि यहाँ पे आपको बिल्कुल इस प्लान के साथ फ्री में मिल रहा है, ठीक है। और फ्री ईमेल मिल जाएगा, अनलिमिटेड फ्री एसएसएल, और यहाँ पे फ्री डोमेन का सपोर्ट आपको इस प्लान में भी मिलेगा। प्लस यहाँ पे फ्री सीडीएन का भी आपको सपोर्ट मिल जाता है। और देखो सीडीएन को कनेक्ट करने के लिए काफ़ी लोग ना क्लाउड फ्लेयर वगैरह का यूज़ करते हैं, तो वो चीज़ आपको इस प्लान में करने की ज़रूरत नहीं है। Hostinger का सेल्फ सीडीएन का सपोर्ट मिलेगा। तो मान लो अगर आपके वेबसाइट्स पे ट्रैफिक आउट ऑफ कंट्री से भी आता है ना, तो, तो ईजिली हैंडल कर लेगा भाई आपका ये जो होस्टिंग प्लान है, ठीक है। आपका वेबसाइट्स वगैरह बाहर देश में भी आराम से खुल जाएगा। अगर यूएसए, कनाडा वगैरह से भी ट्रैफिक आपके वेबसाइट्स पे आ रहा है, अगर आप उन, उन कंट्रीज़ के कीवर्ड्स को टारगेट कर रहे हो तो आ, बिल्कुल पक्का है कि वहाँ से भी ट्रैफिक कुछ ना कुछ आपके वेबसाइट्स पे आना ही आना है। तो आपका जो वेबसाइट का स्पीड है गाइस उन कंट्रीज़ में भी बहुत ही ज़्यादा फास्ट रहेगा, ठीक है। अगर आप यहाँ से सीडीएन वगैरह अप्लाई करते हो अपनी वेबसाइट्स पे, जो कि यहाँ पे बिल्कुल फ्री में मिल रहा है इस प्लान में, ठीक है, बिजनेस प्लान में। तो मैं खुद यार अपने हर एक वेबसाइट्स पे इसी प्लान को यूज़ करता हूँ, तो आपको भी भाई यही यूज़ करना है। मैं भी आपको अपना बैकएंड एरिया भी दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे मैंने बैकएंड को ओपन कर रखा है और यहाँ पे मैंने देखो बिजनेस वेब होस्टिंग प्लान को यूज़ कर रखा है, ठीक है। और मैं काफ़ी सारे जितने भी वेबसाइट्स या जितने भी मेरे पास होस्टिंग के अकाउंट्स हैं ना, सभी में मैंने बिजनेस प्लान को ही मतलब कि परचेज कर रखा है, ठीक है। हालांकि देखो थोड़ा सा आपको कॉस्टली पड़ेगा, लेकिन मैं आपको बता दूं ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। आ, आप समझ सकते हो कि दस हज़ार का यार साल का आपका पैकेज आएगा, ठीक है। मतलब कि दस हज़ार बस आपको इन्वेस्ट करना है साल का, ठीक है। तो अगर आप अभी जस्ट ब्लॉगिंग स्टार्ट कर रहे हो तो मे बी यार कुछ बजट के साथ ही आप आए होगे इस फील्ड में, क्योंकि यहाँ पे यार लिटिल बिट इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ेगा। और साल का आप दस हज़ार दे रहे हो, हर महीने का दस हज़ार आप पे नहीं कर रहे, ठीक है। तो साल का अगर आप दस हज़ार दे रहे हो और आपकी वेबसाइट पे भाई मिलियन से ऊपर का ट्रैफिक है, तो आप समझ रहे हो कितना प्रॉफिट में आप जा रहे हो, ठीक है। अगर एडसेंस कनेक्ट कर रखा है तो भाई आप दस लाख भी कमा लोगे भाई एक साल के अंदर, ठीक है। तो दस हज़ार क्या मायने रखता है, तो भाई बहुत अच्छा प्लान है, ठीक है। तो आपको यार ये जो बिजनेस प्लान है गाइस इसी के साथ जाना चाहिए अगर आपका ट्रैफिक वन मिलियन से फाइव मिलियन के आसपास है तो। लेकिन अगर आपका ट्रैफिक भाई देखो फाइव मिलियन क्रॉस कर जाता है, उससे भी ऊपर है, टेन मिलियन से ऊपर चले जाता है, तो भाई इन दोनों में से कोई भी प्लान लेने का फायदा नहीं है, फिर आपको अपग्रेड करना पड़ेगा क्लाउड स्टार्टअप में, ठीक है। तो देखो काफ़ी सारे जो बिगनर्स है ना, एक गलती करते हैं, वो भी मैं थोड़ा सा आपको दिमाग में डाल देता हूँ कि बस वो ब्लॉगिंग वगैरह कहीं से देखा, किसी की वीडियोस वगैरह देखा और ट्रैफिक वगैरह देखा, तो उनके अंदर मतलब कि काफ़ी ज़्यादा आग आ जाती है और वो सोचते हैं कि नहीं है भाई हम तो स्टार्ट करते हैं, हमारी वेबसाइट्स पे मिलियंस ऑफ ट्रैफिक्स आ जाएगा, तो हम सीधा क्लाउड स्टार्टअप ही प्लान ले लेते कि, कि हमें किसी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं चाहिए, हम सीधा क्लाउड स्टार्टअप प्लान ले लेते। लेकिन ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी आपकी, ऐसा गलती मत करना, ठीक है। देखो भाई ट्रैफिक लाना कोई बच्चों का खेल नहीं है यार, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। तो जिस जिस हिसाब से आपकी वेबसाइट्स पर ट्रैफिक जैसे जैसे धीरे धीरे बढ़ेगा ना भाई, उस हिसाब से आपको अपना प्लान अपग्रेड करना है। तो सबसे पहले यार आपको प्रीमियम से स्टार्ट करना है।
तो अगर आपका जैसे मान लो लाखों में ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाता है, फिर आप बिजनेस में अपग्रेड कर सकते हो। उसके बाद जैसे मिलियन से ऊपर का ट्रैफिक या फाइव मिलियन, छः मिलियन, सात मिलियन के आसपास आता है, देन फिर आप क्लाउड स्टार्टअप पे अपना वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से यार आपको धीरे धीरे अपग्रेड करना है, ऐसा नहीं अचानक से आपने क्लाउड स्टार्टअप या बिजनेस प्लान ले लिया तो भाई आप फंस जाओगे और बेकार में अपना पैसा आप वेस्ट करोगे, ठीक है। सबसे पहले अपनी वेबसाइट्स को ग्रो करो, उस पर ट्रैफिक लाओ। और यहाँ पे मैंने आपको आइडिया तो दे दिया कि अगर आपका ट्रैफिक भाई वन मिलियन से ऊपर है तो आपने बिजनेस में अपग्रेड कर लेना है, और अगर आपका ट्रैफिक पाँच मिलियन से ऊपर है तो आपने क्लाउड स्टार्टअप पे अपग्रेड कर लेना। अगर आपका ट्रैफिक वन मिलियन बिलो है तो सिंपली आप प्रीमियम ही होस्टिंग को परचेस कर लो, यही सफिशिएंट है, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस आपको अपना प्लान भाई सेलेक्ट करना है। आई होप यार आपका ये जो कंफ्यूजन है भाई वो दूर हो गया होगा। देखो मैं हर एक वेबसाइट पे बिजनेस प्लान को यूज करता हूँ, मैं आपको अपना सर्च कंसोल भी दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे एक वेबसाइट मैंने कनेक्ट कर रखा है भाई पागल वर्ल्ड, जो कि एक एम पी थ्री टाइप वेबसाइट है, और आप जानते हो भाई जो सॉन्ग्स वगैरह पे कितना ज़्यादा ट्रैफिक होता है। तो देखो मिलियंस में यहाँ पे इंप्रेशन है और लाखों में क्लिक्स है, ईजिली हैंडल कर रहा है भाई, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है, ठीक है, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है इस वेबसाइट पे। देखो पागल वर्ल्ड डॉट इन यहाँ पे होस्टेड है और यहाँ पे देखो बिजनेस वेब होस्टिंग एक्टिव है, ठीक है। तो अगर आपका मिलियन से ऊपर है ट्रैफिक तो आपने बिजनेस प्लान के साथ ही जाना है। तो इसका जो बेस्ट बाय लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, जहां से भाई देखो आपको 75% ऑफ मिल जाएगा। अभी समर सेल चल रहा है तो यही मौका है। अगर आपने अभी तक अपनी वेबसाइट्स के लिए होस्टिंग बाय नहीं किया है तो फटाफट बाय करो, और Hostinger से अच्छा प्लेटफॉर्म कोई है ही नहीं भाई, ठीक है। मैंने काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म यूज़ किया भाई, मैंने ब्लू होस्ट, होस्ट गेटर हो गया, और भी जैसे साइट ग्राउंड वगैरह बहुत कुछ यूज़ किया है यार, लेकिन इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। चार साल से भी ज़्यादा मुझे हो चुका भाई इस प्लेटफॉर्म पर, और सारी चीज़ें मैं आप सभी के साथ यार क्लियर दिखाता हूँ, कुछ भी चीज़ें छुपाता नहीं हूँ भाई, ठीक है। देन आई होप गाइस आप समझ गए होंगे आपको अपने वेबसाइट्स के लिए कौन सा प्लान आखिर लेना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye. बाकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।